Hello everyone, welcome to Suman Kitchen. आज की रेसिपी है masala oats की रेसिपी। हेल्दी और टेस्टी masala oats दो मिनट में बनाकर तैयार करेंगे। गैस ऑन करके कढ़ाई या पैन रखना है। दो चम्मच घी या तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डालकर इसे अच्छे से कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। उसके बाद एक प्याज को बारीक कट करके डाल देंगे और इसे कलर चेंज होने तक यानी कि प्याज सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। तो यहाँ पे जो भी वेजिटेबल डालना चाहते हैं वो भी डाल सकते हैं। तो एक हरी मिर्च मैं इसमें कट करके डाल रही हूँ। कुछ सेकंड के लिए भुनने के बाद एक टमाटर डालेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके। आधे मिनट के लिए हमने टमाटर को भी भून लिया है। अब इसके अंदर आधे कप यानी तीन से चार चम्मच के करीब मटर डाल देंगे। इसे भी हम थोड़ा सा भून लेते हैं और यहीं पे हम डाल देते हैं स्वाद के अनुसार से एक चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। नमक डालने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा, तो इसे हमें टमाटर अच्छे से गल जाने तक भून लेना है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा डालूँगी रेड चिली पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब। आपको तीखा पसंद नहीं है तो रेड चिली पाउडर स्किप कर दीजिए। हरी मिर्च पहले से हमने इसमें डाल रखा है। अब इसे हमने टमाटर को सॉफ्ट होने तक भून लिया है। अब इसके अंदर मैं आधी कप पानी डाल देती हूँ, मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर हम ओट्स को डालकर मिक्स कर देंगे। आप यहाँ पे कोई और भी वेजिटेबल डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं इसके अंदर। जब हम प्याज और टमाटर को भून रहे थे उसी टाइम आप वेजिटेबल को भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। अब इसमें डालेंगे दो गिलास पानी, यानी कि एक कटोरी हमने डाला है इसमें ओट्स, तो दो कटोरी हमें पानी डालना है। अच्छे से मिक्स कर देंगे। ओट्स तो हेल्दी होता ही है, साथ साथ इसे बनाना भी बहुत आसान होता है। सिर्फ दो मिनट में इसे आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सब्जी masala, कोई सा भी, या एक पॉकेट मैगी masala आप डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। कोई भी हमने masala नहीं डाला है, सिर्फ एक चम्मच हमने इसमें सब्जी masala डाल दिया है। मिक्स कर दिया हमने और कवर करके इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पे पका लेंगे। तो तीन मिनट हो चुका है, देखिए अच्छे से इसके पानी सूख चुका है। और थोड़ा सा मैं इस तरीके से लिक्विड फॉर्म में हल्का सा रखूँगी, क्योंकि जब ये ठंडा होगा ना तो और सूखता है। तो ये तैयार हो चुका है, गैस हमने बंद कर दिया है। अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो झटपट से तैयार हो गया एक हेल्दी नाश्ता। आप इसे ज़रूर ट्राई करके बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.